सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel की तरफ से भी नमस्कार। दीदी जी, आप लोग के तरफ से काफ़ी हमें प्यार मिल रहा है, इसके लिए धन्यवाद। स्वयं सहायता समूह की दीदियों, आज ये टॉपिक आपके लिए ही हमने बनाया है, तो आप सबसे निवेदन है, जी हाँ, प्लीज़ आप सब इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, क्योंकि ये काफ़ी आपको, आपको लिए, जी हाँ, आपके लिए जानकारी युक्त है। जी हाँ, अगर आप स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हैं तो इस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, जैसे कि मैंने थंबनेल में लगा रखा है, पढ़े लिखे महिला को बनाए पदाधिकारी, जाने क्यों। जी हाँ, इसी टॉपिक पे आज मैं चर्चा करूंगी आप सभी से। जैसे कि दीदी मैंने बताया है कि पदाधिकारी जो होती हैं समूह की, अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष। जी हाँ, आप अगर स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हैं तो आप इन बातों का ध्यान जरूर रखें। जब आप अपने समूह में पदाधिकारी का चुनाव करें, जी हाँ, पदाधिकारी का चुनाव करें तो उनको पढ़ाई लिखाई आना चाहिए। जी हाँ, उनका पढ़ाई लिखाई थोड़ा होना चाहिए, कम से कम गणित और हिंदी का ज्ञान तो अवश्य होना चाहिए। ऐसी दीदियों को न बनाए पदाधिकारी जिससे हो सके आपको आगे चल के परेशानी। और कोई दीदियाँ आप नाराज़ भी मत होइएगा, जो दीदी कम पढ़ी लिखी हैं वो उनसे मैं क्षमा चाहूँगी इस बात के लिए कि जो मैंने ये वीडियो बनाया है शायद उनको तकलीफ भी पहुँचे, तो दीदी तकलीफ़ की बात नहीं है, ये आपके भविष्य के लिए है कि पढ़ी लिखी होना बहुत ज़रूरी है। पदाधिकारी एक पद है जो पद के साथ ही एक जिम्मेदारी है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी। जी हाँ, ये जिम्मेदारी पैसे का है, लेन देन का। तो अगर जो दीदियाँ पढ़ी लिखी नहीं रहती हैं, अगर उनको पदाधिकारी बना दिया जाता है तो बैंक से पैसा निकाल कर इधर उधर हो जाता है और काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे ही मैं आज एक सर्वे करने निकली थी, एक समूह में जा पहुंची। वहाँ पे मुझे ये पता चला कि बारह सदस्य हैं समूह में, लेकिन समूह में कोई दीदियाँ पढ़ी लिखी नहीं है, यहाँ तक कि पुस्तक संचालक भी नहीं है। तो उन समूहों में काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं। दिक्कतें क्या हैं कि समूह में जब कोई पढ़ा ही लिखा नहीं है, कोई दीदी आई समूह बना दी और खाते भी खुल गए, एक लाख दस हज़ार आया और आर एफ की पैसे भी आ गए। आप सोचिए उस समूह के अंदर एक लाख पच्चीस हज़ार आ चुके हैं, लेकिन उसका कोई लेखा जोखा नहीं है।
बिना लेखा जोखा के दीदी आप भी समझदार हैं, आप कहीं लेन देन करेंगी उसको लिखना कितना आवश्यक है। जैसे मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि समूह में सबसे बड़ा समूह चलाने का सूत्र एक ही है, पाँच सूत्र। जी हाँ, समूह अगर आपको चलाना है आजीवन हमेशा के लिए, जी हाँ, गरीबी हमेशा के लिए हटानी है और समूह को हमेशा चलाना है तो आपको रजिस्टर अच्छे से लिखना होगा। जी हाँ, पाँच सूत्र का पालन करना होगा। अगर आप समूह चलाना चाहती हैं तब पाँच सूत्र का पालन आपको करना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, जो इस तरह है साप्ताहिक बैठक। जी हाँ, साप्ताहिक बैठक आपको बैठक करनी होना अनिवार्य है। उसके बाद आता है बचत। हर बार हर बैठक में आप लोग अपना खुद का बचत जरूर किया कीजिए, चाहे वो दस का हो या बीस का। अगर आपके पास ना हो तो एक हफ्ता नहीं तो दूसरे हफ्ते आप पैसे ज़रूर जमा करें। कोशिश करिए दस बीस का बचत कोई काफ़ी लंबा अमाउंट नहीं है, लेकिन आप सभी समय से अपना बचत करती रहें और समय से ऋण लेकर और समय से वापस भी करती रहें। जी हाँ, आंतरिक उधार और समय से ऋण वापसी, ये चीज़ों को ध्यान में रखिए। जी हाँ, साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार और समय से ऋण वापसी। उसके बाद दीदियों से लेखा जोखा जरूर करवाएँ। आप समूह बनाने से पहले, बचत करने से पहले या आरएफ आने तक किसी दीदी का एक चुनाव जरूर कर लीजिए जो आपके समूह में लिखे। जी हाँ, आपके रजिस्टरों को लिख सके, तब तो आप आरएफ और चक्रवृद्धि का उपयोग कीजिए, नहीं तो मत करिए, क्योंकि आप हो जाएंगी परेशान आगे चलकर। इसलिए आप दीदियों से अनुरोध है कि आप समूह बनाइए, बारह है, तेरह है, चौदह है, उसमें कोई एक अच्छी ऐसी मेंबर कीजिए, चाहे बहू हो, बेटी हो, भाई हो, एक ऐसा व्यक्ति खोज लीजिए कि आपके समूह का रजिस्टर लिख सके। जी हाँ, आप अपने रजिस्टर को कोई अच्छा सा व्यक्ति देख लीजिए जो आपके रजिस्टर को मेंटेनेंस कर सके, तब अपना समूह अच्छे से चलेगा और हमेशा के लिए चलेगा। समूह आज सरकार के द्वारा बनाया जा रहा है, ये बहुत अच्छी योजना है। इस योजना में आप जुड़िए और लाभ उठाइए, लेकिन एक पुस्तक संचालक अच्छे से खोज लीजिए जो दीदियाँ अच्छे का आपका हिसाब किताब कर सके। और अब आ जाते हैं पदाधिकारी क्यों जरूरी है। जी हाँ दीदी, पदाधिकारी इतनी साक्षर होनी चाहिए कि कागज पे कहीं क्या लिखा है इसका हिसाब किताब वो देखना जाने। ऐसा नहीं कि आपने रजिस्टर पे लिखा तो अंगूठा लगाया और पैसा निकासी कर दिया, पैसा कितना है पता नहीं, कितना निकला पता नहीं, किसको दिया पता नहीं, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जब मैं एक समूह में ऐसे जब आज गई तो वो यहाँ देखने को ये मिला कि दीदी ने सिग्नेचर तो किए, लेकिन कहाँ किए, क्या लिखा है उनको पता ही नहीं कि कार्यवाही पे क्या लिखा गया है। बस उन्होंने जिसने जो बताया उन्होंने वो मान लिया और सिग्नेचर कर दिया। उसके बाद बैंक से पैसे भी निकासी हो गए और पैसे कितने थे वो भी नहीं पता। उसके बाद कितना कितना किन दीदियों को दिया गया। मौखिक कोई चीज़ नहीं होती। मौखिक में आज देते वक्त सब सही है, लेकिन कल लेते वक्त सब गड़बड़ हो जाएगा। तो सभी दीदियों से निवेदन है कि आप सभी पदाधिकारी का चुनाव कुछ तो पढ़ी लिखी जरूर हो और समझदार भी हों। समूह चलाने का पंच सूत्र तो है ही नियम। जी हाँ, पंच सूत्र का नियम है साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत और आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा। लेकिन एक सूत्र और भी होना जरूरी है, पढ़ाई। जी हाँ, पंच सूत्र है लेकिन छठा सूत्र भी बनाना चाहिए कि पदाधिकारी और एक पुस्तक संचालक का चुनाव जरूर हो, जो कि पढ़ी लिखी हो, तब उस तभी समूह गठित करें और समूह का रजिस्टर शुरू से ही सही चले। क्योंकि जो जिसकी जड़ कमजोर होती है, कहा गया है वो पेड़ कभी आगे चल के फल नहीं देता। तो सभी दीदियों से अनुरोध है, आपके अगर समूह बनाए गए हैं तो पदाधिकारी अगर पढ़ी लिखी नहीं है तो आप प्रस्ताव लिखकर अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष को बदल दीजिए, क्योंकि आगे आने वाली समस्याओं से आप बच सकती हैं। और आप अभी अगर नया समूह बनाने जा रही हैं तो इस बात का विशेष ध्यान दें कि अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष कुछ पढ़ी लिखी हों और पुस्तक संचालक का पहले चुनाव आप जरूर कर लें। एक बार फिर से कहूँगी दीदी, अगर आपका जड़ ही कमज़ोर रहेगा तो पेड़ में कभी फल नहीं लगेगा। आज समूह आपने बना लिया लेकिन ये समूह ज़्यादा समय तक टिकेगा नहीं। आपको अगर मौका मिला है समूह बनाने का और समूह चलाने का, सरकार के पास से पा गई हैं, आप लोग समूह अच्छे से चलाइए और आगे बढ़िए, लेकिन लेखा जोखा करेंगी तब। जब तक लेखा जोखा नहीं होगा आपका समूह विकास नहीं करेगा। तो आप सभी से निवेदन है कि दीदी कि समूह बनाने से पहले एक पुस्तक संचालक का पहले अच्छे से चुनाव कर लें और पदाधिकारियों का ऐसे चुनाव करें जो दीदियाँ लेन देन अच्छे से कर सकें। जी हाँ, पैसों के बारे में जानकारी प्राप्त रहे उनको कि क्या उसका पैसा निकल रहा है और हम सिग्नेचर कहाँ रहा है। जी हाँ, सिग्नेचर कहाँ कर रहे हैं, इस बात का विशेष ध्यान दे सकें, क्योंकि ना दीदी फंसे और ना किसी और को फंसाएं। पता लगा समूह बनाया गया, उनको पता नहीं सिग्नेचर कहाँ कर दिया कार्रवाई पे पता नहीं, पैसा कितना निकला पता नहीं, किसको मिला वो भी पता नहीं। बाद में जब ग्राम संगठन में भरने की बारी आई तो पैसा कोई ले गया, लिखा कहाँ है पता नहीं।
मौखिक बातें कोई मानने को तैयार नहीं। अब वो पैसा दीदियाँ कहाँ से भरेंगी? क्योंकि उन्होंने बैंक से पैसा निकासी किया है तो ज़िम्मेदारी उनकी बनती है। पैसा आपने निकासी किया, आप जमा करो, लेकिन वो दीदियाँ कैसे जमा करेंगी? तो ये चीज़ें आई मुझे देखने में। तो किसी को तकलीफ़ पहुंचाने का मेरा तात्पर्य नहीं था, बस मेरा ये वीडियो बनाने का तात्पर्य यही है कि सारी दीदियों को अवगत कराऊं और हमारी प्यारी दीदियाँ जो गरीबी में जूझ रही हैं और गरीबी के कुचक्र पे ना फंस जाएँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।